Hello guys, this is Rahul taking you to Micro Classes new video. इस वीडियो में हम Nios Deled students की बात करने वाले हैं। एक कोर्ट केस फाइल किया गया था कि Nios Deled students को भी UPTET 2021 का जो फॉर्म निकल रहा है उसमें फॉर्म भरने का मौका दिया जाए, क्योंकि NCTE ने इन्हें अप्रूव कर दिया है। इस तरह से इसमें कुछ ऐसी ऐसी बातें कही गई थी। इसके रिगार्डिंग सुनवाई हो चुकी है और कोर्ट नंबर 18 के द्वारा एक डिसीजन भी आ चुका है। यह डिसीजन lucknow बेंच के द्वारा दिया गया है। इस वीडियो में हम इसी डिसीजन के ऊपर बात करने वाले हैं। Nios स्टूडेंट्स को क्या-क्या कहा गया है। कोर्ट केस का नंबर यह है आपका 2021 में कोर्ट केस फाइल किया गया है। केस टाइप आपका हो जाता है सर्विस सिंगल। कोर्ट नंबर 18 में यह केस चल रहा है ऑनरेबल जज दिनेश कुमार सिंह के अंडर। अब यह केस अजीत कुमार तिवारी और अदर्स के द्वारा फाइल किया गया है। इस केस के रिगार्डिंग इलाहाबाद हाई कोर्ट की lucknow बेंच ने एक ऑर्डर पारित किया है। अगर आप इस ऑर्डर का पैरा नंबर 5 पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी कुछ देखने के लिए मिलेगा। Considering that the NCTE has already recognise the DElEd course of NIOS as equivalent to the BTC. Lucknow खंडपीठ की तरफ से कहा गया है कि NCTE ने पहले ही DElEd जो NIOS से होता है उसको इक्विवेलेंट माना है, सेम माना है BTC के, जो UP DElEd या UP की जो बेसिक BTC होती है उसके इक्विवेलेंट माना है। Ends of justice would meet if the petitioner are allowed to appear in the said examination, however their result would be subject to final outcome of the present writ petition. मतलब अभी जो NIOS DElEd candidates हैं वे अभी अलाउ कर दिए गए हैं फॉर्म भरने के लिए UP TET 2021 का जो फॉर्म निकला हुआ है, लेकिन उनका जो रिजल्ट है वह रोक दिया जाएगा फाइनल आउटकम तक। जो है प्रेजेंट रिट है इस केस के चलने तक उनका रिजल्ट रुका रहेगा, लेकिन वे अप्लाई कर सकते हैं। जब इस केस का फाइनल आउटकम रिजल्ट आ जाएगा, जैसा रिजल्ट आएगा उसके अनुरूप ही फाइनल डिसीजन लिए जाएंगे और UP TET का रिजल्ट वगैरह उनका आएगा। लेकिन अभी NIOS DElEd students apply कर सकते हैं UP TET का फॉर्म। कोर्ट की तरफ से तो अलाउ कर दिया गया है, लेकिन UP TET के फॉर्म में अभी तक कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं जोड़ा गया है जिससे NIOS DElEd वाले फॉर्म भर सके। अब उसके रिगार्डिंग अभी वेट ही कर रहे हैं हम, क्योंकि इन्होंने कहा है कि अब रिसिपिएंट का काम है इस चीज़ को लागू करना। कोर्ट में अगर पूरी रिट पढ़ेंगे आप, ये अगर आप पूरा ऑर्डर पढ़ेंगे ये आपको वहाँ पर मिल जाएगा कि अब रिसिपिएंट का काम है इस ऑर्डर को लागू करना कि NIOS DElEd students को भी UP TET का फॉर्म भरने के योग्य मानना और फॉर्म में ऐसा ऑप्शन रखना जिससे कि NIOS DElEd वाले स्टूडेंट भी फॉर्म भर सके। लेकिन अभी तक ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आया है UP TET के फॉर्म में। वेट कर रहे हैं हम भी, जैसे ही आता है हम भी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। NIOS DElEd student जो UP TET का फॉर्म भरेंगे उन्हें कौन सा ऑप्शन कहाँ पर सेलेक्ट करना है और क्या-क्या चेंजेस या डिफरेंसेस उनके दूसरे स्टूडेंट से रहने वाले हैं। आई होप यह बात अब तक आप समझ पाए होंगे। इस कोर्ट केस से रिलेटेड अगर कोई अपडेट आती है वह भी मैं आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे अपने ग्रुप्स के साथ शेयर कर सकते हैं। UP TET की इसी तरह से कोई भी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.